देखिए Navika जी, मेरे पास Waqf Act 1995 है, इसका मैंने काफी डिटेल्ड अध्ययन किया है, साथ ही साथ जो अमेंडमेंट बिल आया है उसका भी काफी डिटेल्ड अध्ययन किया है। अब देखिए, अभी यहाँ पे वारिस भाई ने कहा कि आ, काफी बातें उन्होंने कही, मैं उनसे ये पूछना चाहता हूं बहुत ही संजीदगी से, अगर ये आज डेफिनेशन में अमेंडमेंट किया जा रहा है कि वक्फ आप उसी को वक्फ कर सकते हैं जो आपकी खुद की ओनरशिप में है, किसी और की संपत्ति को वक्फ घोषित नहीं कर सकते हैं, इसमें क्या दिक्कत है? अगर आज ये अमेंडमेंट किया जा रहा है कि सरकारी संपत्ति को वक्फ संपत्ति नहीं घोषित किया जा सकता है, तो इसमें क्या दिक्कत है? अगर आज ये अमेंडमेंट किया जा रहा है कि पहले के एक्ट में जो वक्फ संपत्ति घोषित हुई है, छह महीने के अंदर उसका ब्यौरा दें, उसकी बाउंड्रीज दें, उसके मुतवल्ली बताएं, तो इसमें क्या दिक्कत है? अगर आज ये अमेंडमेंट किया जा रहा है कि कलेक्टर उसका सर्वे करेंगे, सर्वे कमिश्नर नहीं करेंगे, किसी को पता ही नहीं सर्वे कमिश्नर की क्या क्वालिफिकेशन है Navika जी, सर्वे कमिश्नर कौन होगा पता ही नहीं, स्टेट गवर्नमेंट जिसको नियुक्त करते हैं वो सर्वे कमिश्नर है, उसको एनॉमली को हटा के अगर कलेक्टर को लाया जा रहा है तो उसमें क्या दिक्कत है? अगर Navika जी ये लाया जा रहा है अमेंडमेंट कि सेक्शन 40 में जो असीमित अधिकार दिए हुए थे कि आप किसी भी संपत्ति को वक्फ संपत्ति घोषित कर सकते हैं, जो इस्लामिक लॉ के भी खिलाफ है, अगर उसको डिलीट किया जा रहा है तो क्या दिक्कत है? अगर आज इस देश के कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से ये लाया जा रहा है कि जो तीन जजेस होंगे वक्फ ट्राइब्यूनल में, उसमें एक जज के लिए क्राइटेरिया था कि इस्लामिक लॉ का जानकार होगा, उसको हटाया जा रहा है, सिर्फ दो जज रखे जा रहे हैं, तो उसमें क्या दिक्कत है? अगर राइट टू अपील दिया जा रहा है हाईकोर्ट में कि हाईकोर्ट जाइए वक्फ ट्राइब्यूनल के खिलाफ और वहां पर निर्णय, वहां पर उस फैसले को चुनौती दीजिए, तो उसमें क्या दिक्कत है? अगर जो सर्वे हो रहा है उसकी पब्लिक नोटिस दी जा रही है, लोगों को बताया जा रहा है कि भाई सर्वे हो रहा है, अगर आपकी जमीन जा रही है तो आपको इन्फॉर्म करना है, आपको कोई ऑब्जेक्शन हो तो कलेक्टर के सामने रखिए, इसमें क्या दिक्कत है? ये बेसिक सेफगार्ड्स रखे हैं वक्फ अमेंडमेंट बिल 2024 में। इसमें मुझे लगता है वारिस भाई को डेफिनेशन पढ़नी चाहिए। वक्फ बाय यूजर Navika जी, अभी बैंगलोर का ईदगाह मैदान का केस और राम मंदिर का केस, जब कोई डॉक्यूमेंट नहीं मिला कि वक्फ कब है तो बोल दिया वक्फ बाय यूजर। उस वक्फ बाय यूजर की डेफिनेशन को जो ड्रेकोनियन है उसको डिलीट करने का काम इस अमेंडमेंट ने किया है, इसमें क्या दिक्कत है? आप ही कह रहे हैं ना Navika जी, मैं इनसे पूछना चाहता हूं, जो बहुत ही सेटल्ड बुक्स हैं इस पे वक्फ के ऊपर, वो दो किताबें, एक तो बेली का मोहम्मडन लॉ और एक मुल्ला का मोहम्मडन लॉ, दोनों, दोनों किताबों में पैराग्राफ 176 में लिखा हुआ है कि आप उसी को वक्फ कर सकते हैं जो आपकी खुद की सेल्फ अक्वायर्ड संपत्ति हो, किसी भी संपत्ति को आप वक्फ संपत्ति डिक्लेयर नहीं कर सकते, अपनी खुद की ओनरशिप को कर सकते। तो वही डेफिनेशन तो लाई गई है इसमें, जो डेफिनेशन पहले नहीं थी उसी को डिफाइन किया गया है, इसमें क्या दिक्कत हो सकती है?
Waris Pathan जवाब दीजिए, Waris Pathan जवाब दीजिए, क्योंकि आपके, आपके तमाम ऑब्जेक्शंस का जवाब Vishnu Jain दे रहे हैं।
Vishnu Jain ने जितनी भी बात की सब के सब 70% बात तो पूरा झूठ के सिवा उन्होंने कुछ नहीं बोला, गलत भ्रम फैलाने के सिवा उन्होंने कुछ नहीं किया। जब उनको पता है ना कि सब कुछ वहां पे है तो फिर नया संशोधन लाने की जरूरत क्या चाहिए बताइए मेरे को।
इतनी बड़ी बात, कौन सी बात झूठ बोली है? चलिए गिनाइए, कौन से पॉइंट बाय पॉइंट बताइए क्या झूठ बोला है।
आपने सब चीज तो बता दी, आपने सब चीज तो ब-, बात, बा-, बात नंबर एक। अच्छा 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 सुनिए सुनिए, सबसे पहले तो उन्होंने ये कहा कि कोई भी किसी की प्रॉपर्टी को उठा के वक्फ नहीं कर सकता।
कौन कर रहा है वक्फ किसकी दूसरे की प्रॉपर्टी को? मैं आपको यही बता रहा, पहले due process of law follow करना पड़ता है वक्फ करने के पहले।
सेक्शन चालीस सेक्शन चालीस, इलाहाबाद
तमिलनाडु में तमिलनाडु
हमारे बुजुर्गों ने सवाब की
हाईकोर्ट का केस Navika ji,
में आपको बताया कि नहीं 18
नीयत से वक्फ किया गया है प्रॉपर्टी को,
इलाहाबाद हाईकोर्ट का केस
गाँव ले लिए
आदर उसके पहले पेपर
Navika ji,
1500 साल पुराना मंदिर ले लिया।
होता है। अरे सुनिए, दो दो जगह घबराने की बात नहीं, घबराने की बात नहीं, डरने की बात नहीं।
तमिलनाडु का केस आपके सामने है।
बाबरी मस्जिद जो जगह पे थी वक्फ की प्रॉपर्टी थी, क्या बात करते हो?
सेक्शन चालीस Navika जी, सेक्शन चालीस।
काशी मथुरा की जो जगह है वक्फ की जगह पर बनी हुई, आपको क्या पता है?
वारिस भाई से कहिए पूछे, पढ़े जरा सेक्शन चालीस क्या लिखा है।
यही तो उन लोग की चालबाजी है, यही तो चाल। अभी आप बोल रहे थे मैं कहीं था खामोश बैठा था, अरे मैंने क्या सच दिखा दिया आपके चेहरे से, झूठ का नकाब हटाया, आप तो एकदम तड़क तड़क हो गए यार। थोड़ा सुनो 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 मेरी बात सुनो जरा ध्यान से बॉस, घबराने की बात नहीं, हकीकत बात है, आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, कोई तड़क तड़क आप आराम से बोलिए बोलिए जी।
सुनिए, कौन किसी की प्रॉपर्टी को वक्फ कर रहा है यहाँ पर? वक्फ वक्फ की प्रॉपर्टी अगर मेरी है और मैं चाहता हूं कि मुझे सवाब कमाना है, मैं उस प्रॉपर्टी का पहले डॉक्यूमेंट पेश करूंगा, डॉक्यूमेंट आएगा, उसके बाद गवर्नमेंट उसका स्क्रूटिनी करेगी, उसके बाद नोटिफिकेशन निकालेगी, गैजेट होएगा, रजिस्टर होएगा, उसमें क्या इलीगल है? क्या गलत है कि दूसरे की प्रॉपर्टी कोई देगा तो गवर्नमेंट रोकेगी कि नहीं?
चलिए, चलिए,
बात नंबर दो, आपने कहा ऐसा हो गया वैसा हो गया, तो गवर्नमेंट दस साल से आपकी सत्ता में क्या मदद कर दिया गवर्नमेंट ने waqf board को चलो इलीगल बोर्ड हटाने के लिए वहां से?
नहीं नहीं, चलिए, आपने डॉक्यूमेंट की बात कही, डॉक्यूमेंट की बात कही तो मैं पूछना चाहती हूँ डॉक्टर अजीज खान साहब, डॉक्टर अजीज खान साहब, ये ये तस्वीरें टेलीविजन पर जो चल रही हैं, ये
अगर कोई लैंड ग्रैबर घुसा है, क्या गवर्नमेंट ने समरी पावर दिया है waqf board को कि आप ये समरी पावर लो एक्स्ट्रा और हटाओ वहां से, निकालो उनको? क्या माइनॉरिटी के बजट के अंदर वक्फ का भी आपने कोई बनाया?
Navika जी,
तिरुचिरापल्ली में एक 1500 साल पुराना मंदिर है और यहां पर ही पास एक किसान, पूरा गांव, पूरा गांव जो है वो वक्फ के अंडर आता है। वहां जो राजगोपालन रहते हैं, एक किसान है, वो जब अपनी जमीन बेचने गए तो पता चला ये जमीन वक्फ की है, वो बेच ही नहीं सकते, अपना जो लोन है वो चुका ही नहीं सकते। मंदिर भी वक्फ का, गांव में किसानों की जमीन भी वक्फ का, और एक गांव नहीं है, 18 गांव है। अब पेपर दिखा दीजिए, पेपर दिखा दीजिए ना कि ये वक्फ का है, क्या ओनरशिप है। अब इसको अगर ट्रांसपेरेंसी के तहत सर्वे होना है तो इसमें क्या दिक्कत है?
देखिए Navika जी, मैं लगातार सुन रहा हूं अभी विष्णु शंकर जैन जी को, तो तमाम उन्होंने तमाम चीजों को का जिक्र किया कि साहब ये ये ऐसा है। पहली बात तो यह है कि जो चीजों का इन्होंने जिक्र किया ये पहले से ही है, इसमें कोई नई चीज नहीं ला रहे हैं, एक बात। दूसरी बात मैं कह रहा हूं कि देखिए सरकार की नीयत पर सवाल है। सबसे पहला इंपॉर्टेंट मसला यह है कि सरकार की नीयत क्या है। ये जो अमेंडमेंट बिल लाया जा रहा है इसमें सरकार की नीयत क्या है? सरकार की नीयत है, आप समझिए, बिल बहाना है और वक्फ की लैंड को हथियाना है अपने मित्रों के लिए, यह मकसद है। यह मकसद ये नहीं है कि कोई भले के लिए किया जा रहा है या कोई मकसद ये नहीं है कि लोगों का फायदा हो। waqf board की संपत्ति को बचाना मकसद नहीं है।
या उसके भले के लिए कोई मकसद नहीं है। मकसद यह है कि जिस तरह रेलवे के लैंड को, नजूल की लैंड को, डिफेंस की लैंड को क्या किया गया, अपने मित्रों के नाम कर दिया गया, उसका इस्तेमाल किया गया। आज वही मकसद है। आज कहीं ना कहीं इस बिल के बहाने इसमें निजी स्वार्थों को साधने का प्रयास है। पहली बात तो यह जान ले आप, हम जानना चाहते हैं कि जो बिल लाया जा रहा है इस बिल में कौन सा ऐसा बिल है, कौन सा ऐसा कालम है कि जिसमें waqf board का फायदा होगा और आप उसकी संपत्ति को बचा रहे हैं, उसकी संपत्ति को लोग जब्त किए ले रहे हैं, आप उसको बचा रहे हैं। कौन सा, कौन सा इसमें, कौन सा, कोई, कोई एक अमेंडमेंट आप बताइए जो, जो 44 किए गए हैं। दूसरी बात, आपने कहा कि साहब दूसरी की संपत्ति को दान नहीं, अरे भाई दूसरी की संपत्ति को दान कौन देगा? आदमी अपनी संपत्ति को दान देता है, दूसरी के संपत्ति को दान कौन देगा? तमाम तरीके की चीजों को रखने के बाद मकसद सिर्फ साफ यह है कि इनकी नीयत में खोट है। ये, ये इनकी नीयत में खोट है। ये नहीं चाहते हैं कि जिस तरह साफ सुथरे तरीके से waqf board चल रहा था वो चले। ये दखल चाहते हैं, हर जगह दखल चाहते हैं। साहब इन्होंने कहा कि इसमें गैर मुस्लिम इसमें इन्वॉल्व होगा। मैं जानना चाहता हूं कि जिसकी संपत्ति है, जिसने वक्फ किया है, जिसने दान दिया है, अगर वो अपनी चीज को रख रखाव कर रहा है तो इसमें आपको दखल देने की जरूरत क्या है? भाई आप दखल क्यों दे रहे हैं?
तो मुझे, तो मुझे ये समझा दीजिए Vishnu Jain जी, आपको याद है 2013-14 में जब कांग्रेस की सरकार, यूपीए की सरकार जा रही थी तो 123 प्रॉपर्टियां दिल्ली में ही waqf board को दे दी गई थी और सरकार ने दे दी थी।
मकसद साफ यह है कि आपकी नीयत में कहीं ना कहीं खोट है। आप इनडायरेक्ट वे में
प्राइम लैंड।
ये प्राइम लैंड था, कैसे चली गई थी? ये किसकी प्रॉपर्टी थी? waqf board को क्यों दे दी गई थी? और, और ये कागजात किसके थे? किसी ने कभी देखा?
Navika जी, Navika जी देखिए, मुझे लगता है चाहे जितनी सरल भाषा में यहाँ पे बात समझाऊं, सब यहाँ पे अपनी अपनी बातें करते रहेंगे, तो मुझे 30 सेकंड दे दीजिए जरा।
देखिए, देखिए ऐसा है Navika जी, एक बात आप समझिए।
सेक्शन 40 सब क्लॉज 1 ये एक्ट मेरे सामने है, इसको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। 3 लाइन क्या लिखा हुआ था और क्या अमेंडमेंट हो रहा है। The board may itself collect information, मतलब जो waqf board है खुद ही इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेगा regarding any property which it has reason to believe, जो उसको लगता है to be waqf property, and if any question arises whether a particular property is waqf property or not, after making such inquiry it may deem fit decide the question. मतलब बोर्ड खुद ही इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेगा कि वह प्रॉपर्टी है कि नहीं और उसके बाद उस क्वेश्चन को डिसाइड कर देगा। ये मैं नहीं कह रहा हूं, विष्णु शंकर जैन को भूल जाइए, एक्ट में लिखा है सेक्शन 40 में। अब अगर इसको डिलीट किया जा रहा है तो क्या दिक्कत है Navika जी? अभी ये जो आप यहाँ पे सारे लोग बात कर रहे हैं कि वक्फ में ये हो गया वो हो गया, सारा नैरेटिव फैला रहे हैं। इनसे पूछे भैया आप लोग पार्लियामेंटेरियंस हैं, आप लोग पॉलिटिशियंस हैं, आप जरा एक्ट पढ़ के तो बताएंगे सरकार की नीयत में खोट है, ये है वो है। अरे एक्ट में कहां लिखा है?
हाँ, अच्छा, अच्छा, अभी पढ़ के दिखाते हैं आपको।
जो लिखा है उस पर बात होगी।